हाय फ्रेंड्स, जैसा कि आपने थंबनेल अभी देखा, हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कैसे आप WhatsApp से loan ले सकेंगे। अभी तक बहुत सारे अपडेट्स WhatsApp ला चुका है। हाल ही में इन्होंने प्राइवेसी अपडेट दिया था, जिसके वजह से बहुत सारे जो है डिसलाइक इस एप्लीकेशन को मिले हैं। फेसबुक का ये एप्लीकेशन आपको अब loan भी प्रोवाइड कर सकता है। ये एक प्रिडिक्टिव वीडियो होने वाली है। साथ में इस वीडियो में आप जानेंगे कि आप WhatsApp से पेमेंट कैसे कर सकते हैं। जैसे आप यूपीआई पेमेंट करने के लिए अलग-अलग वॉलेट का इस्तेमाल करते हैं, गूगल पे, पेटीएम, फ़ोनपे अलग-अलग। इसी तरीके से आप WhatsApp का इस्तेमाल करके भी पेमेंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं। हालांकि ये न्यूज़ और ये फीचर्स WhatsApp बहुत दिनों से जो है रोल आउट करना चाह रहा था, लेकिन अब ये लगभग यूजर्स को मिल चुका है। कैसे आप इसे इस्तेमाल करेंगे पूरी डिटेल आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। बस वीडियो को एंड तक देखिए, उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। सो, मैं नवीन आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल MyAnswerBook में। जैसा कि आपको पता है, MyAnswerBook आपको फिनेंशियली अपडेट प्रोवाइड करता है। जब कभी भी आपको instant loan की रिक्वायरमेंट होती है, यहाँ पे दी गई इन्फॉर्मेशन को फॉलो करके आप घर बैठे आसानी से loan ले सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को हिट करिए, ताकि जब कभी इस चैनल के ऊपर आपके लिए कोई नई वीडियो पब्लिश हो उसकी नोटिफिकेशन डायरेक्टली आपके फ़ोन के ऊपर आपको मिल जाए और आप उसे आसानी से देख पाएँ बिना यूट्यूब में सर्च किए हुए। जैसा कि मैंने आपको बताया, आप WhatsApp से loan कैसे ले सकते हैं, ये एक प्रिडिक्टिव वीडियो है। कैसे आपको loan यहाँ पे मिलेगा पूरी डिटेल एक्सप्लेन करके जो है बताने वाला हूँ। हालांकि बहुत सारे यूपीआई पेमेंट वॉलेट जितने भी हैं वो ऑफर्स के अकॉर्डिंग यूजर्स को loan देना ऑलरेडी शुरू कर चुके हैं। अब गूगल पे से भी आसानी से loan मिल जाता है। वो कैसे मिलता है ऑलरेडी इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ कि कैसे गूगल पे से आप loan ले सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। या तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि WhatsApp के ज़रिए आप पेमेंट कैसे कर सकते हैं WhatsApp पे का इस्तेमाल करते हुए। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपना WhatsApp अकाउंट ओपन कर लेना है। जैसा कि स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, यहाँ पे मैंने अपना WhatsApp अकाउंट ओपन कर लिया है। आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है। थ्री डॉट पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको मेन स्क्रीन पे ये सारे डिटेल्स दिखने शुरू हो जाएंगे। यहाँ पे आपको पेमेंट का ऑप्शन दिख जाएगा।
यहाँ पे ध्यान रखिए कि आपने अगर अपना WhatsApp अपडेट नहीं किया है तो फटाफट से पहले WhatsApp को अपने अपडेट कर लीजिए। एप्लीकेशन को अपडेट करने के बाद ओपन करिए और थ्री डॉट पे क्लिक करके आपको पेमेंट ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पे आपको ये ऑप्शन अगर मिल गया है तो आप आसानी से पेमेंट कहीं पे भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। पेमेंट ट्रांसफ़र करने के लिए आप तीन अलग अलग मेथड इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके लिए सबसे पहली चीज़ स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शन है। तीन ऑप्शन जैसे कि यूपीआई आईडी, स्कैन पे, उसके बाद आपको नंबर्स के ज़रिए आप पेमेंट कर सकते हैं। ये तीन ऑप्शन। इसमें आपको बैंक अकाउंट ट्रांसफ़र का भी ऑप्शन नहीं है, हो सकता है कि आने वाले टाइम में ये मिल जाए। सबसे पहले तो यूपीआई आईडी है, आपको दूसरा कोई भी यूपीआई आईडी जो मिला हुआ है उसको जो है यहाँ पे लीजिए, यूपीआई आईडी वाले सेक्शन में इंटर करिए और फिर पेमेंट प्रोसीड करिए। इसके अलावा आप स्कैन और पे का ऑप्शन यूज कर सकते हैं पेमेंट करने के लिए। स्कैनर को स्कैन करिए, चाहे वो पेटीएम का हो, गूगल पे का हो, कोई भी हो, उसे स्कैन करके आप पेमेंट यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है ये मोबाइल नंबर का। मोबाइल नंबर जो भी यूज़र WhatsApp पे इस्तेमाल कर रहा है उससे आप पेमेंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पे सभी लिस्ट दिखाई दे जाएंगे जो भी आपके WhatsApp अकाउंट से लिंक है, सभी नंबर्स, लेकिन सबको आप सेंड नहीं कर पाइएगा, उन्हीं यूज़र को सेंड कर पाइएगा जो ऑलरेडी WhatsApp इस्तेमाल कर रहा है, WhatsApp पे इस्तेमाल कर रहा है। उन्हीं यूज़र को आप पेमेंट कर पाइएगा इस मेथड से जो WhatsApp पे इस्तेमाल कर रहे हैं। अब सबसे पहले पेमेंट करने के लिए आपको अपना अकाउंट सेटअप कर लेना है। अगर इस सेक्शन में आप आ चुके हैं तो आपको जाना है ऐड पेमेंट मेथड पे। उसके बाद आपको बैंक्स का लिस्ट दिख जाएगा। ध्यान ध्यान ये भी रखना होगा आपको WhatsApp पे का इस्तेमाल करते हुए आपको अपना WhatsApp उसी नंबर से साइन इन करना है या फिर साइन अप करना है और आपका आपके खाते में लिंक है, तभी आपका ये ऑप्शन दिखाई देगा और आप अपने अकाउंट को यहाँ पे ऐड कर पाएंगे पेमेंट करने के लिए या फिर रिसीव करने के लिए। सबसे पहले आपको इस लिस्ट से अपना बैंक अकाउंट चूज कर लेना है और एसएमएस के जरिए विद इन ए सेकेंड वो आपका अकाउंट यहाँ पे ऐड हो जाएगा। ऐड होने के बाद आप उस अकाउंट से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। यहाँ पे आप मल्टीपल अकाउंट को ऐड रख सकते हैं, साथ में आप किसी एक पर्टिकुलर अकाउंट को पेमेंट रिसीव करने के लिए डिफ़ॉल्ट ऐड भी कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। तो ये था तरीका जिसका इस्तेमाल करके आप WhatsApp के ज़रिए पेमेंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब आती है मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ कि आप WhatsApp से कैसे loan ले सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया ये प्रेडिक्टिव है कि आपको इन फ्यूचर WhatsApp पे loan ऑप्शन भी बहुत जल्द देखने के लिए मिल जाएगा। तक लगता है कि गूगल पे जैसे loan आपको सर्व कर रहा है, गूगल के पास माई बिजनेस के मल्टीपल्स अकाउंट्स हैं जो कि फाइनेंसर के भी हैं, अगर उन्होंने अपना मैपिंग कर रखी है तो वहाँ से वो लिंक करके loan प्रोवाइड करेगा। बहुत सारे loan प्रोवाइडर्स का जो है लिंक दिखाई दे, या फिर जैसा कि उन्होंने पहले भी बताया था कि वो टाई अप बैंक से जो है अपना loan सर्व करेंगे। यहाँ पे कुछ इस तरीके से WhatsApp के साथ भी होने वाला है। समझना होगा कि loan आपको कैसे मिलेगा। तो यहाँ पे WhatsApp और WhatsApp बिजनेस दोनों फेसबुक के ही एप्लीकेशन हैं और आपको भी पता है कि WhatsApp बिजनेस उन यूज़र्स के लिए है जिनका कोई अपना बिजनेस है और उस बिजनेस के लिए वो जो है WhatsApp बिजनेस का इस्तेमाल करते हैं। अब कोई loan प्रोवाइडर्स WhatsApp बिजनेस में उन्होंने अगर अपना अकाउंट बना रखा है तो वो यहाँ पे रिकमेंडेशन में उनका डिटेल जो है शेयर कर सकता है। फ्यूचर हो सकता है कि आप अगर वहाँ पे loan अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे आपको हेल्प मिलेगी और loan आसानी से मिल जाएगा whatsapp pay के ज़रिए। उम्मीद है आपको प्रेडिक्शन समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से आप whatsapp pay का इस्तेमाल करके loan ले सकते हैं। फिलहाल अभी ये ऑफर्स नहीं है और ना ही इसके बारे में कहीं पे कोई न्यूज़ है या फिर ऐसा भी कहीं पे आपको नहीं सुनने को मिलेगा कि ये रोल आउट होने वाला है। मुझे जहाँ तक लगता है क्योंकि पेमेंट यूपीआई वॉलेट है और बहुत सारा कंपटीशन है, में बहुत लंबे समय तक सर्वाइव करना है तो WhatsApp को भी ऑप्शंस देने होंगे, loan ऑफर्स वगैरह जो है देने होंगे ताकि यूजर्स अट्रैक्ट हो और whatsapp pay का इस्तेमाल तेज़ी से कर सके। आपके पास एक प्लस पॉइंट ये है कि WhatsApp यूजर्स काफ़ी ज़्यादा हैं और यहाँ पे पेमेंट करने के लिए अलग कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। बस सिंपली WhatsApp को यूज़ करिए, चैटिंग करिए और साथ में इसी एप्लीकेशन से पेमेंट भी कर सकते हैं। और इन फ्यूचर हो सकता है कि आपको WhatsApp से loan भी मिल जाए। सो, उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल को भी सब्सक्राइब करिए ताकि आगे भी आपको इसी तरीके के इंटरेस्टिंग अपडेट हमेशा मिलती रहे। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ दोस्तों फिर आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।